Greetings, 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 my V family all over the world. मैं आपका चीफ, मेरे वेडनेसडे मैसेज में आपका स्वागत है। और अभी मैं इस समय हांगकांग में हूँ। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर रहे हैं तो आपने देखा होगा कि मैं दातुश्री विजय के साथ हूँ और कुना यहाँ पर हैं, जे आर यहाँ पर है, कैथी है, बोया है, सभी क्यू आई डायरेक्टर्स हैं। हम हांगकांग आए हैं और हमने अभी अभी सेलिब्रेट किया है अपना anniversary dinner, annual dinner Q I का हांगकांग में कुछ घंटे पहले। और अभी मैं तैयार होने जा रहा हूँ, पैकिंग कर रहा हूँ और शायद थोड़ा सा सो भी लूँगा। और अभी कुछ ही घंटों में मैं ड्राइव करके बॉर्डर क्रॉस करके जाऊंगा दुनिया की नंबर वन मार्केट में, जो हमारी फ्यूचर की मार्केट होगी चाइना में, जो कि है शेंजन। ऑल राइट, और वहाँ पर मैं अनबिलीवेबल वॉरियर से मिलने वाला हूँ जो अपनी जर्नी की शुरुआत करेंगे the we के साथ। ऑल राइट, और हम खोलने जा रहे हैं दुनिया की सबसे बड़ी डायरेक्ट सेलिंग कंट्री पूरी दुनिया में, चाइना। तो मैं अभी बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और वापस ज़मीन पर जुड़कर काम करना ये सबसे दुनिया का बेस्ट गिफ्ट है जो दातुश्री विजय ने मुझे दिया है, ये अपॉर्चुनिटी कि मैं वापस ग्राउंड पर आऊँ। ऑल राइट, और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने मेरा इंस्टा लाइव देखा होगा जो कि सुबह के दो बजे था हांगकांग के। और मुझे एक कन्फेशन भी करना है कि मैंने ये इंस्टा लाइव किया जबकि मैं पिछले दो दिन से सोया नहीं था और इंस्टा लाइव के बीचों बीच मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं कोई सपना देख रहा हूँ, मुझे पता नहीं था कि मैं क्या कह रहा हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि मेरे इंस्टा लाइव का कुछ मतलब निकल रहा और वह आपकी जर्नी में कुछ मदद करे। ओके गाइस, तो जैसे कि मैंने अपने इंस्टा लाइव में कहा था कि हम अब साल के अंत के नज़दीक आते जा रहे हैं। ऑल राइट, तो दुनिया में जो भी हो रहा है उसकी वजह से डिस्ट्रैक्टेड ना हो, फोकस्ड रहें। आप एक एंटरप्रेन्योर हैं, आप एक नॉर्मल इंसान नहीं हैं। एक नॉर्मल इंसान के अंदर ये एबिलिटी होती है कि वो स्विच ऑफ हो जाए और स्लो डाउन हो जाए और कुंबाया गाए, स्पेशली दिसंबर के महीने में। पर हम लोग एंटरप्रेन्योर होने के नाते कभी भी कभी भी कभी भी कभी भी कभी भी स्विच ऑफ नहीं होते हैं और यही मेरी लाइफ का मंत्रा है। ऑल राइट, भले मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, भले क्रिसमस का, दिवाली का, ईद का, चाइनीज न्यू ईयर का, ये कुछ फर्क नहीं पड़ता। हम एंटरप्रेन्योर्स हैं और हमारा क्यूनेट बिजनेस चौबीसों घंटे खुला रहता है गाइज। ऑल राइट, क्योंकि अब स्थिति ये है कि हम ये चीज़ों को करते नहीं हैं, ये हमारी पहचान है, हम यही हैं। तो हमेशा ये याद रखें कि आप क्यूनेट में नहीं हैं, क्यूनेट आपके अंदर होना चाहिए। ऑल राइट, आपके जीवन जीने का तरीका होना चाहिए। ये नेटवर्क जो आप बिल्ड कर रहे हैं ये सिर्फ आपके बिजनेस पार्टनर्स नहीं हैं, ये लोग धीरे धीरे आपकी फैमिली बन जाते हैं। ऑल राइट, जैसे कि आप अरुण को देख लीजिए, आदली, डेविड को। ओके, आज ये सब मेरे परिवार की तरह हैं और यही चीज़ नेटवर्क मार्केटिंग में बहुत ब्यूटीफुल है। आप यहाँ पर ट्रेडिशनल बिजनेस के मालिक बनकर सिर्फ पैसे नहीं कमा रहे हैं, आप यहाँ पर पूरे जीवन भर की रिलेशनशिप बनाते हुए पैसा कमा रहे हैं उन लोगों के साथ जो आपके साथ इस सेम जर्नी पर हैं।
जिनका वही सेम माइंडसेट है, वही सेम विजन है, वही गोल है जो वह अचीव करना चाहते हैं, तो ये बहुत ही अमेजिंग चीज़ है और ये बहुत अमेजिंग जर्नी है। और आज क्यूआई के एनुअल डिनर के टाइम दातोश्री शेयर कर रहे थे अपने दिल से कि क्यों उन्होंने इस कंपनी की शुरुआत की, जो कि रिदम पर बेस्ड है, raise yourself to help mankind. और उन्होंने फिर से हमें याद दिलाया कि कंपनीज सफल नहीं होती हैं, लोग होते हैं। और 26 सालों से मैंने उन्हें और जापा को देखा है लोगों को बेहतर बनाते हुए। उन्होंने मुझे बेहतर बनाया है ताकि मैं इस वीडियो पर आ सकूं आपका चीफ, आपका अपलाइन बनकर, जो कि आपसे बात कर रहा है अपने वेडनेसडे मैसेज पर और अपने इंस्टा लाइव पर करता है। और मेरे हिसाब से जो ग्रोथ आपको मिलती है नेटवर्क मार्केटिंग की इस जर्नी में, स्पेशली क्यूनेट में, स्पेशली द वी में और, अ, स्पेशली, अ, जापा और दातोश्री विजय का फैमिली का हिस्सा होने में, तो वह ग्रोथ, वह परिवर्तन, वह चेंजेस जो आप पर होते हैं, जो लेसन्स जो आप सीखते हैं, वह सबक जो आपकी लाइफ के बारे में है, आपके बारे में है और अपने लिमिटलेस पोटेंशियल को पहचानने के बारे में है और फिर उस लिमिटलेस पोटेंशियल को अनलीश करने का तरीका ढूंढने के बारे में है। तो आप इन सब चीज़ों पर एक प्राइस टैग नहीं लगा सकते। ये सब प्राइसलेस है, प्राइसलेस। मैं ये काउंट कर सकता हूँ कि मैंने कितना पैसा कमाया, जो प्रॉपर्टीज, जो कार्स मेरे पास है उन पर मैं प्राइस टैग लगा सकता हूँ, इन सब चीज़ों पर प्राइस टैग लगा सकता हूँ। पर अगर आप मुझे कहते हैं कि मैं प्राइस लगाऊं एक परिवर्तित पद्मन सेनाथिराजा पर, तो थैंक्स कहे जापा और दातोश्री विजय को, मेरी माँ को, गॉड उनको ब्लेस करे, तो ये परिवर्तन प्राइसलेस है, बिल्कुल प्राइसलेस, ना कि ये मिलियंस, ना ही ये ट्रिलियंस। ओके, ऑल राइट। तो इस वेडनेसडे मैसेज में कुछ चीज़ें आप लोगों के लिए हाईलाइट करना चाहता हूँ। तो मैं पूरी दुनिया के मॉरॉन से बहुत सारी बातें कर रहा था और मैंने एक चीज़ रियलाइज़ की कि अगर आप लोग शुरुआत कर रहे हैं तो भले आप ब्रांड न्यू हैं और मुझे देख रहे हैं, तो प्लीज़ इस मैसेज को समझें ताकि आप अपनी इस जर्नी के लिए तैयार हो सकें बेहतर तरीके से। ऑल राइट। और अगर आप अपनी जर्नी के मिडल में हैं या मैक्स आउट हो रहे हैं तो भी ये बहुत महत्वपूर्ण है। भले आप वी किड्स हैं, वी टीनेज वाले हैं, मुझे देख रहे हैं, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये लाइफ के बारे में है, खाली नेटवर्क मार्केटिंग की बात नहीं है। ऑल राइट। तो आपने भी शुरुआत में वही गलती करना शुरू कर दिया है जो बहुत सारे लोग करते हैं शुरुआत में। देखिए, शुरुआत के समय में हम लोगों ने अपने डाउनलाइंस के लिए टारगेट सेट करना शुरू कर दिया था। ओके, हम रूल 3 के लिए टारगेट सेट करते थे उनके वीकली कमीशन के लिए, और जो मार्केट्स हम ओपन करने वाले हैं उसके लिए, और हम टारगेट सेट करते थे सबके लिए। ऑल राइट, क्योंकि मेरे हिसाब से नेटवर्क मार्केटिंग बिना टारगेट्स के, बिना गोल्स के, बिना नापे जाने वाले गोल्स के ये बिजनेस आपको क्रेजी कर देगा, आपको रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। क्या आप समझ रहे हैं? आप फ्रस्ट्रेटेड हो जाएंगे। ये जैसे बिना फिनिश लाइन के 100 मीटर रेस दौड़ने जैसा है। कब आपको रुकना है, कब आपको सेलिब्रेट करना है, कब आप जीत जाते हैं और कब आप हार जाते हैं, आपको पता ही नहीं होता। ऑल राइट, तो मैं हमेशा लोगों से कहता हूं कि जब आप अपना नेटवर्क बिल्ड करना शुरू करते हैं इस बिजनेस में, तो आपको एक क्रिस्टल क्लियर टारगेट होना चाहिए। तो आपको जरूर बैठना है अपने डाउनलाइंस के साथ, आपको बैठना है अपने अपलाइंस के साथ, और अपने अपलाइन से काउंसिल कीजिए, बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक नंबर 7, और अपने टारगेट्स को सेट करें। पर आजकल लोग क्या गलती कर रहे हैं कि वह बस टारगेट सेट करते हैं, ओके आप ये करो, आप ये करो, आप ये करो, मैं चाहता हूँ आप 500 यूएस डॉलर कमाएं अगले हफ्ते, मैं चाहता हूँ आप 3 साइन अप करें अगले हफ्ते, और मैं चाहता हूँ आप 2 साइन अप करें अगले हफ्ते।
और आपके लिए मैं ये चाहता हूँ कि आप भी अगले हफ्ते अपना पूरा एक साइकिल कंप्लीट कर लें। और हाँ, आपको इस हफ्ते रूल थ्री करना है। क्या आप समझ रहे हैं कि आप बस लोगों को उनके टारगेट्स के बारे में इंस्ट्रक्ट करते हैं और फिर वापस जाते हैं और जाकर सो जाते हैं और जाकर अपनी सासू माँ के साथ कुंबया गाते हैं। तो अब याद रखें कि ये जर्नी एंटरप्रेन्योरशिप की है, ये कोई एम्प्लॉयमेंट नहीं है, आप कोई बॉस नहीं है जिस जो लोगों को बताए कि क्या करना है और आप खुद वापस जाएं और दूसरों से एक्सपेक्ट करें कि वह सब करें। ऑल राइट, देखिए वह सभी एंटरप्रेन्योर्स हैं, वह आपके बिजनेस पार्टनर हैं, आप उनके गाइड हैं, आप उनके मेंटर हैं, आप उनके अपलाइन हैं, आप उनके कोच हैं और जो भी आप अपने आप को कहना चाहें। इसलिए जब भी आप किसी को टारगेट देते हैं तो सिर्फ टारगेट देकर वहां से चले ना जाएं। आप उनको टारगेट दें और फिर आप उनके साथ बैठें और उनको समझने में मदद करें कि उनको क्या करने की ज़रूरत है इस हफ्ते उस टारगेट को अचीव करने के लिए। ऑल राइट, और उनको ऑर्गेनाइजेशन की रियलिटी के बारे में बताएं, क्योंकि कई बार लोग बहुत ही एम्बिशियस टारगेट सेट कर लेते हैं। हाँ देखिए, इसमें कुछ भी गलत नहीं है, ऑल राइट, पर साथ में उनको इस चीज़ को समझना भी है कि टारगेट सेट करना जो बहुत ही एम्बिशियस और बहुत ऊंचा है तो उसके लिए बहुत सारा काम भी करना पड़ता है। हाँ, आप उसे अचीव कर सकते हैं, पर आपको इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि उसके लिए क्या सेक्रीफाइस करना होगा, क्या कमिटमेंट करना होगा उन्हें उसे पाने के लिए इस हफ्ते, और कितना समय उनको देना होगा उस टारगेट को अचीव करने के लिए। तो ये सब बातें आपको उनको समझने में मदद करना होगा। ऑल राइट, तो जब आप किसी को कोई टारगेट देते हैं, जब आप किसी को कोई गोल देते हैं या कोई टीएटी देते हैं किसी को, ऑल राइट, तो ये खाली उनका टीएटी नहीं है, वह आपका भी टीएटी है, क्योंकि उनका टीएटी आपका टीएटी बन जाता है। क्या आप समझ रहे हैं? क्योंकि ये एक शेयर टीएटी हो जाता है अपलाइन और डाउनलाइन के बीच। तो मेरा टीएटी ही दांतों का टीएटी होगा। ऑल राइट, और वह उसके लिए मेरे साथ बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व रहेंगे ताकि वो ये सुनिश्चित कर सके कि मैं अपने टीएटी को अचीव करूं, क्योंकि अगर मैं अपने टीएटी को अचीव नहीं करता हूं, ऑल राइट, टेक्निकली अगर मैं फेल होता हूं उस हफ्ते तो दातुश्री वीजे भी फेल हो जाएंगे उस हफ्ते। ऑल राइट, क्योंकि वही मुझे गाइड कर रहे थे, वही मुझे मेंटोर कर रहे थे। इसलिए जब सैटरडे को जब मैं उनसे बात करता हूँ अपने मेंटर से, अपने अपलाइन से, दातुश्री वीजे से, तो ये बहुत गहरी डिस्कशन होती है, क्योंकि हम दोनों ही फेल हुए अपने टारगेट को अचीव करने में। तो जब कोई फेल होता है और जब मैं किसी के साथ टीएटी करता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि वो इस चीज़ को समझें कि वो क्यों फेल हुए हैं, और उसके बाद मैं उन्हें गाइड करता हूँ कि उनको इस हफ्ते अब आगे क्या करना है। और अगर उनको कप खाली होगा तो वो सुनेंगे, अगर कप फुल होगा तो वो नहीं सुनेंगे। ऑल राइट, पर मुख्य बात यही है कि उनका टीएटी मेरा टीएटी हो जाता है। तो जिस पल आपका ये माइंडसेट हो जाता है तो आप सिर्फ टीएटी नहीं देंगे। जब आप टीएटी देंगे तो आप उनके साथ बैठेंगे और डिस्कस करेंगे और जो भी काउंसलिंग की जरूरत होगी वो करेंगे। ऑल राइट, तो आप अपने डाउनलाइंस को काउंसिल करेंगे और फिर देखेंगे कि वह आगे क्या करेंगे।
और अगर वह कहते हैं कि वह अब आगे रूल थ्री कंप्लीट करेंगे, रूल थ्री का मतलब है चार प्रेजेंटेशन एक हफ्ते के, तो फिर आपको उनके साथ बैठने की ज़रूरत है और उनको ये समझाने की ज़रूरत है कि वह चार लोग कौन होंगे जिनको वो प्रेजेंटेशन करेंगे। ऑल राइट, क्या आप उन्होंने उसे पहले इनवाइट किया है? और क्या होगा अगर दो लोग कैंसिल कर देते हैं, कोई बैकअप दो लोग और हैं, क्या आप समझ रहे हैं? क्योंकि अगर आपको चार प्रेजेंटेशन करने हैं तो उस हफ्ते आपके पास आठ प्रोस्पेक्ट होने चाहिए, क्योंकि मुझे पता है चार लोग कैंसिल कर देंगे और उसके बाद फिर आप खाली सड़कों पर घूमेंगे और अजनबी लोगों से बात करेंगे क्योंकि आपका कोई बैकअप प्लान नहीं था। क्या आप समझ रहे हैं? तो हर प्रेजेंटेशन का एक बैकअप जरूर होना चाहिए, क्योंकि लोग कैंसिल कर देते हैं, कभी लोग बीमार पड़ जाते हैं या लोग अवॉइड करते हैं कभी-कभी, क्योंकि उनको पहले से पता होता है कि आप क्यूनेट कर रहे हैं, आप नेटवर्क मार्केटिंग कर रहे हैं। ऑल राइट, तो मुद्दे की बात यह है कि आपका एक बैकअप जरूर होना चाहिए। तो जब आप गोल सेटिंग करते हैं अपने डाउनलाइंस के साथ, या फिर जब आप अपने अपलाइन से काउंसिल करते हैं अपने लिए गोल सेटिंग के लिए, तो ये सब डिस्कशंस बहुत ही सीरियस होते हैं। ये वो डिस्कशंस होते हैं मेरे और दातुश्री विजय के बीच, ये डिस्कशंस कभी दो घंटा कभी तीन घंटा चलती हैं। या जब मैं उनको एक्सप्लेन कर रहा होता हूँ कि क्या हो रहा है अफ्रीका में, कब चाइना रॉक करने वाला है, और साउथ अमेरिका, कोलंबिया, अर्जेंटीना, क्या हो रहा है मिडल ईस्ट में, सेंट्रल एशिया पे, एशिया में, इंडिया में, या हांगकांग में, या वियतनाम में, या रशिया में, या कजाकिस्तान में, तो जो भी हो, ऑल राइट, या दुबई में, या सऊदी में, या लेबनान में, तंजानिया में, या कोटिवा में, या घाना में, तो क्या आप समझ रहे हैं हम ये सब चीज़ें डिस्कस करते हैं बहुत डिटेल में कि क्यों मैंने अपना टी ए टी अचीव किया या फिर नहीं किया, और फिर हम डिस्कस करते हैं कि कैसे अगले हफ्ते हम मिलकर अपना टी ए टी अचीव करेंगे इकट्ठा। तो जब आप टारगेट्स देते हैं या फिर जब आपके डाउनलाइंस आपको अपना टारगेट देते हैं, तो आप खाली बस ये मत कहिए कि फैंटास्टिक, बहुत बढ़िया, चलो करते हैं, मुझे तुम पर विश्वास है, ऑल राइट, आप अनबिलीवेबल हो। नहीं, आप साथ में बैठ जाएं और फिर एनालाइज करें, फिगर आउट करें कि कैसे वह अपना टारगेट अचीव करेंगे। क्योंकि आपका पर्पस एक अपलाइन होने के नाते, या आपका पर्पस अपने अपलाइन के पास जाने का, या आपका पर्पस एक अपलाइन होने का, ये सुनिश्चित करना है कि वह इंसान, उसके अंदर एक हाई पॉसिबल चांस होना चाहिए, ज़्यादा संभावना होनी चाहिए, पॉसिबिलिटी होनी चाहिए अपने टारगेट को अचीव करने की। क्योंकि अगर कोई बहुत लंबा समय बिना अपने टीएटी को अचीव किए हुए चलता है तो देखिए साइकोलॉजिकली और इमोशनली भी वह सब इंसान हैं, तो उनको डाउट आने लगता है और वह बहुत फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं, मेंटली डिप्रेस्ड हो जाते हैं। क्या आप समझ रहे हैं? और यही ह्यूमन नेचर की एक कमजोरी है। क्या आप लोग मेरे साथ हैं? और उसके बाद दोबारा उन्हें अपलिफ्ट करना बहुत मुश्किल होता है। पर जो लोग रेगुलर अपना टीएटी अचीव करते हैं रेगुलर बेसिस पे, तो आपको उनको मोटिवेट करने की जरूरत नहीं होती। आपको बस एक बार ताली बजानी है और वो क्रेजी हो जाते हैं। पर वह लोग जिन्होंने बहुत लंबे समय से अपना टीएटी हिट नहीं किया, तो आपको उनके लिए बहुत लंबे समय तक ताली बजानी पड़ती है ताकि उनको दोबारा से मोटिवेट किया जा सके। क्या आप समझ रहे हैं? तो गोल सेटिंग बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आपको क्या करने की जरूरत होती है, आपको उस बंदे के साथ बैठना होता है। अगर गोल प्रेजेंटेशन है तो देखें कि वह किस बंदे से बात करेगा, कब करेगा, किस समय करेगा, किस कैफे में करेगा और किस तरह से वह करेगा। और क्या वह चाहते हैं कि आप उनकी क्लोजिंग के लिए आए, या फिर आप मिलकर एक जॉइंट प्रेजेंटेशन कर रहे हैं, या फिर वो अकेले कर रहे हैं, या क्या आपको कोई प्रोडक्ट लाने की जरूरत है, या क्या आपको लैपटॉप लाने की जरूरत है, क्या आपको पेन और पेपर लाने की जरूरत है, या फिर आपको आखिरी समय में आकर बस एक पावर क्लोजिंग करने की जरूरत है, जैसे कि मैं क्या करता था अपने सभी डाउनलाइंस के लिए। ओके, मुझे याद है हम सब एक कॉफी शॉप में बैठा करते थे और हर एक टेबल पर मेरे डाउनलाइन प्रेजेंटेशन कर रहे होते थे और फिर मैं वहां पर जाता था, ऑल राइट, और मैं जाता था दातुश्री विजय का वॉरियर, और मैं जाता था और बस मैं एक टेबल से फिर दूसरे टेबल, फिर दूसरे टेबल, उसके बाद दूसरे टेबल और उसके दूसरे टेबल पर जाता था पावर क्लोजिंग करने के लिए। क्या आप समझ रहे हैं? अब पावर क्लोजिंग क्या है कि उनके बहानों को बिल्कुल एंटरटेन ना करें, उनके ऑब्जेक्शंस को बिल्कुल एंटरटेन ना करें और बस उनको पुश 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 करें तब जब तक वो येस ना कह दें। और वह हमेशा हाँ ही कहते हैं, वह बस चाहते हैं कि कोई उनकी मदद करे हाँ कहने में। तो क्या आप लोग मेरे साथ हैं? ऑल राइट, कि वो लोग चाहते हैं कि हाँ मेरी मदद करें, मैं कि मैं हाँ कहूँ, बट मेरी नेचर ऐसी है कि मैं ना कहता हूँ और एक्सक्यूजेस क्रिएट करता हूँ। तो लेकर आए चीफ पद्मन सेनाथिराजा को, वह मेरे एक्सक्यूजेस को किल कर देंगे, मेरे डाउट्स को खत्म कर देंगे और बूम, फिर वह हाँ कह देंगे। ऑल राइट, और यही मैं करने वाला हूँ कल चाइना में। तो मूल बात यह है कि आप बैठ जाते हैं और आप प्लान करते हैं, ओके, कि हाँ कितनी प्रेजेंटेशंस, क्या कौन है वो लोग, ऑल राइट, सब चीज़ों को देखें। वह कहेंगे कि हाँ मैं अपनी स्कूल टीचर से कल मिलने वाला हूँ, तो आप उनको पहले से सलाह देते हैं कि कैसे प्रेजेंटेशन करें अपनी स्कूल टीचर को, या फिर वह अपने बचपन के दोस्त से मिलने वाले हैं जो उनको सीरियसली नहीं लेता। तो ऐसे में अच्छा होगा कि आप जाएं ताकि वह रिस्पेक्ट करें कि अपलाइन आ रहा है। कभी कभी तीसरे बंदे की आवाज ज्यादा पावरफुल होती है, क्योंकि जब दो लोग बहुत फेमिलियर होते हैं तो प्रेजेंटेशन काम नहीं करती। अब उनका टीएटी पाँच सौ यूएस का है, आप देखिए उनकी ट्री को, लेफ्ट को, राइट को, कितने यूवीज हैं या कितने बीवीज चाहिए, और देखें इस चीज को कि क्या वो डबल पे आउट है या कैसे वो इस चीज को करेंगे, क्या वह प्रमोट कर रहे हैं वन थाउजेंड बीवी या थ्री थाउजेंड बीवी या फाइव थाउजेंड या सेवन थाउजेंड बीवी। ऑल राइट, कौन है बंदा जो बिल्कुल साइन अप के नजदीक है, क्यों वह इतने कॉन्फिडेंट हैं कि वो अपना टीएटी अचीव करेंगे? तो मैं उनके माइंडसेट को समझना चाहता हूँ क्यों वह इतने कॉन्फिडेंट है कि अपने टीएटी को अचीव कर लेंगे। क्या वह किसी ख्वाबों की दुनिया में है, या फिर वो बहुत सीधे हैं या बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक हैं, या फिर वो बहुत ही ज़्यादा रियलिस्टिक है और बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं एक टारगेट सेट करने में। तो आपको उनको बीच में लाना होता है, आप समझ रहे हैं, ताकि वह इस चीज़ को समझ सकें कि वह कैसे इसे अचीव करेंगे, कैसे वे अपना छः, सात या बारह यूवी अचीव करेंगे। और अगर उनका चेक का टारगेट बहुत बड़ा है तो टू थाउजेंड डॉलर या फाइव थाउजेंड डॉलर, तो उनको ये पता होना चाहिए कि वे कैसे इसे करने वाले हैं। उनको पता होना चाहिए कि क्या करेंगे ताकि इसे अचीव करें। क्या आप समझ रहे हैं? और फिर बिल्कुल उसके बाद सैटरडे को या फिर फ्राइडे मिडनाइट को तो फिर उनके साथ दोबारा बैठे, ऑल राइट, और देखें क्या हुआ उस हफ्ते, कि क्या उन्होंने अचीव किया या नहीं किया। अगर अचीव किया तो क्लैप करें और फिर अगले टीएटी पर फोकस करें। क्या आप समझ रहे हैं? और अगर नहीं अचीव किया तो समझें कि क्यों ऐसा नहीं हुआ। और उस समय आपको बहुत स्ट्रॉन्ग ट्रेसपास की जरूरत होती है, जैसे कि मेरे दादू श्री विजय के साथ है, जब वह मुझे हैमर करते हैं जब मैं अपना टीएटी अचीव नहीं करता। और फिर चलो कोई प्रॉब्लम नहीं, इस हफ्ते के टीएटी पर फोकस करते हैं। देखें कितने प्रेजेंटेशन, कितने डायरेक्ट प्रेजेंटेशन है, कितने लोगों को आप सपोर्ट कर रहे हैं, कैसे अपना चेक हिट करेंगे, कितने ट्रेनिंग्स अटेंड कर रहे हैं, कहाँ से वह बीवीज आने वाले हैं, क्या वह लोकल हैं या फिर इंटरनेशनल बीवीज हैं, क्या प्रोडक्ट पर फोकस वाले हैं या लीडरशिप वाले हैं, क्या आप किसी हॉट जोन वाले को साइन अप करने वाले हैं या फिर वार्म जोन वाले को या कोल्ड जोन वाले को। तो गोल सेटिंग एक तरह की आर्ट है। गोल सेटिंग एक बहुत ही ऊंचे लेवल का कमिटमेंट है।
ये सिर्फ सबका अपना टारगेट सबमिट करना नहीं है और हाँ फिर उसके बाद बस जाओ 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 और करो और फिर दोबारा वापस आओ और मुझे सैटरडे को मिलना। नहीं, गोल सेटिंग को दोबारा रिव्यू करना पड़ता है। वेडनेसडे तक आपको उनके गोल्स को ऑलरेडी रिव्यू करना है जो भी उस बंदे ने सेट किया है, क्योंकि आपको पता है वेडनेसडे के बाद फिर फ्राइडे मिडनाइट तक आपको पता है कि क्या होने वाला है, क्या वह अपने टीएटी के क्लोज हैं या फिर नहीं है, क्या प्रेजेंटेशन फिनिश की है या फिर अभी तक नहीं किया है। तो ये सब बातें बहुत गहरा डिस्कशन होता है। तो आज मैंने ये महसूस किया कि जो गलती आप लोग कर रहे हैं कि आप लोग गोल तो सेट कर रहे हैं पर अपने गोल्स कुंबाया गाने जैसे सेट कर रहे हैं, बस ये करो ये करो ये करो, बस हो गया, और अब आकर मुझे सैटरडे को मिलना। ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है, स्टूपिडिटी है। उनका टीएटी खाली उनका नहीं है, उनका टीएटी आपका टीएटी है। तो जब आपके डाउनलाइन का कोई टीएटी होता है तो ये एक शेयर टीएटी बन जाता है आपका और उस बंदे के साथ का, जैसे कि मेरा दातुश्री विजय का। इसी वजह से मैं हमेशा उनके क्लोज रहता हूँ, इसी वजह से वह मुझे दिन में पाँच पाँच बार कॉल करते हैं और मैं उन्हें दस पंद्रह बार कॉल करता हूँ, क्योंकि हमें उस हफ्ते का पूरा समझना होता है और ये सुनिश्चित करना होता है कि हम अपने टीएटी को अचीव करें। क्या आप लोग मेरे साथ हैं? वह टीएटी खाली डाउनलाइंस का नहीं होता, वह एक शेयर्ड टीएटी होता है अपलाइन के साथ। तो वह जिम्मेवारी भी इक्वल होती है उस टीएटी को अचीव करने की। तो लोगों के लिए गोल सेट करना ये बहुत बड़ी कला है जिसके लिए समय और कमिटमेंट की ज़रूरत होती है और बहुत सारी बातचीत करनी होती है ऊपर नीचे, और बहुत सारा एम्बिशन, रियलिटी, हाँ ड्रीम्स भी होना चाहिए, ऑप्टिमिज्म भी होना चाहिए, सकारात्मक चीज़ें होनी चाहिए, रियलिटी भी होनी चाहिए, बहुत सारा काम भी, बहुत सारा समय भी, बहुत सारा कमिटमेंट भी, बहुत सारा सेक्रीफाइस भी। क्या आप लोग मेरे साथ हैं? तो इस हफ्ते जब आप टीएटी सेट करते हैं हर किसी के लिए तो इसे बहुत अच्छे से करें। खाली बस इसको मज़े के लिए नहीं करना है, इसको प्रॉपरली करना है। ये करो या मरो वाला माइंडसेट होना चाहिए, ना कि कुंबाया वाला माइंडसेट। क्या आप लोग मेरे साथ हैं? तो ये गोल सेटिंग का जो आर्ट है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके अल्टीमेट गोल जो कि फाइनेंशियल फ्रीडम है उसको अचीव करने के लिए। ओके, ऑल राइट। और अब साल का अंत आने वाला है, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और मिलता हूँ आप लोगों से बैंकॉक से, दुबई से या जहाँ पर भी मैं ट्रैवल करने वाला हूँ अगले कुछ हफ्ते। और उसके बाद फिर क्रिसमस पर नया साल और दुनिया को सेलिब्रेट करने दे, हम सेलिब्रेट करेंगे मैक्स आउट बनकर। All right, I love you guys और मिलता हूँ आपसे संडे रात के आठ बजे अपने इंस्टा लाइव पर।